हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में हम अपना साइंस का फिज़िक्स के पोर्शन का जो चैप्टर मोशन है वो शुरू कर चुके थे। ठीक है, उसमें हमने बेसिकली मोशन के बारे में बात की थी, फिज़िकल क्वांटिटीज़ भौतिक राशियों के बारे में बात की थी। ठीक है, क्या कहा था हमने मोशन को कि कोई वस्तु मोशन या गति कब करती है? जब वह जब वह अपनी स्थिति में परिवर्तन करती है समय के साथ और किसी स्थिर बिंदु के सापेक्ष। इसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया था कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से। ठीक है, उसके बाद हम भौतिक राशियों पर आए थे, जिसे हमने कहा था कि वो राशियाँ भौतिक राशियाँ कहलाती है जिनको मापा व तोला जा सकता है। ठीक है, जिनके हमने कुछ उदाहरण बताए थे। फिर हमने आगे बताया था कि भौतिक राशियाँ दो प्रकार की होती हैं, अदिश और सदिश। अदिश राशियाँ वो होती हैं जिनको बताने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है। सदिश राशियाँ वो होती हैं जिनको बताने के लिए परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है। ठीक है, फिर हमने इनके कुछ उदाहरण आपको बताए थे, जैसे कि अदिश राशि के हमने कुछ उदाहरण बताए थे, द्रव्यमान, दूरी, समय, चाल। और फिर सदिश राशियों के कुछ उदाहरण बताए थे हमने, विस्थापन, बल, दाब और वेग। ठीक है, इसी की आगे बात करते हुए हमारा जो सेशन था वो ख़त्म हो गया था। अब उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। ठीक है बच्चों, आगे जो आपका हमारा जो टॉपिक है वो है डिस्टेंस, दूरी। ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूँ दूरी कैसी राशि है, सदिश या अदिश, तो मैंने कल आपको इस इसके बारे में डिटेल में एग्जाम्पल लेके समझाया था। तो दूरी कैसी राशि है, अदिश राशि है। कि कोई आपसे पूछेगा कि आपका घर कितनी दूर है, कितनी डिस्टेंस है आपकी, आपके घर से स्कूल की कितनी डिस्टेंस है, तो आप क्या कहेंगे, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर। ठीक है, तो इसे बताने के लिए आपको कोई दिशा की आवश्यकता नहीं होगी, केवल परिमाण की आवश्यकता होगी, जिसे आप कहेंगे तीन किलोमीटर। ठीक है, तो दूरी कैसी राशि होती है, अदिश राशि। ठीक है, ये तो बात हो गई इतनी। आप थोड़ा सा इसकी परिभाषा को पढ़ते हैं और उसको समझने का प्रयास करते हैं। क्या है बच्चों परिभाषा इसकी? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई दूरी कहलाती है। क्या है? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई दूरी कहलाती है। अब ये क्या है भाई, इसको समझते हैं थोड़ा सा। क्या कहा हमने? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई। भाई ये दो बिंदु हो गए हमारे। ठीक है, इसको मान लीजिए ये है आपका घर, ये है आपका होम, ये है आपका स्कूल। ठीक है बच्चों, ये दो बिंदु हो गए। ठीक है, अब मान लीजिए आपके घर से आपके स्कूल का ये कुछ रास्ता है। ठीक है, ये आपके घर से आपके स्कूल का रास्ता है। ठीक है, रास्ता मीन्स पथ है, वे है। ठीक है, मान लीजिए इसकी लंबाई है दो किलोमीटर। ठीक है, ठीक उसी प्रकार एक और रास्ता जाता है, आपके घर से स्कूल तक के लिए, मान लीजिए वो कुछ इस प्रकार है, ठीक है। मान लीजिए इसकी लंबाई तीन किलोमीटर है, तो क्या हुआ हमारी डेफिनेशन? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई, ठीक है। अब ये घर से स्कूल तक का पथ हो गया, ये घर से स्कूल तक का पथ हो गया, इसकी लंबाई क्या है? दो किलोमीटर, इसकी लंबाई क्या है? तीन किलोमीटर, तो यही तो डिस्टेंस है, ठीक है बच्चों, यही तो डिस्टेंस है। दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई दूरी होती है, सिंपल एज that, ठीक है। तो यही हमारी दूरी है, ठीक है। आगे इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बिंदु लिखे हैं दूरी के बारे में, उनको आगे बढ़ते हैं। ये तो हम बता ही चुके हैं दूरी एक अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है बच्चों। इसके बाद हम क्या कहें, क्या लिखा है ये, यह हमेशा धनात्मक पॉजिटिव होती है। अब बच्चों आप मुझे बताइए, क्या दूरी कभी नेगेटिव हो सकती है? क्या आपके घर से स्कूल की दूरी नेगेटिव हो सकती है? आप कहेंगे मेरा स्कूल माइनस दो किलोमीटर दूर है, नहीं हो सकती। तो दूरी क्या होती है? हमेशा पॉजिटिव होती है, धनात्मक होती है, ठीक है। इसका एसआई मात्रक मीटर होता है, ठीक है। एसआई मात्रक क्या होता है? मीटर होता है। <clears throat> अब ये क्या है भाई, एसआई मात्रक मीटर होता है। ये एसआई एक पद्धति होती है जिसको इंटरनेशनल लेवल पर माना जाता है, ठीक है। यानी कि जब भी हम दूरी को मापेंगे तो हम एसआई स्टैंडर्ड जो हमारा इंटरनेशनली जो माना जाता है उसे मीटर में ही मापेंगे हम। यानी कि जो दो किलोमीटर कहें, कह रहे हैं हम इसको, इसको हम कहेंगे दो हज़ार मीटर, क्योंकि एक किलोमीटर में होते हैं एक हज़ार मीटर, तो ये हो जाएंगे दो हज़ार मीटर, ठीक है। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि दूरी के जो एसआई मात्रक होता है, एसआई यूनिट होती है, क्या होती है? एसआई यूनिट होती है, वो होती है मीटर, ठीक है बच्चों। तो हमने क्या बताया दूरी के बारे में, दो बिंदुओं के मध्य, दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई, दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई क्या होती है? दूरी। दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई क्या होती है? दूरी, ठीक है। दूरी एक अदिश राशि होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, यह धनात्मक होती है, ठीक है। मैंने आपको बताया नेगेटिव क्यों नहीं हो सकती, ठीक है। और इसका एसआई मात्रक जो स्टैंडर्ड इंटरनेशनल लेवल पे अप्लाई वो होता है, माना जाता है, वो होता है मीटर होता है, ठीक है। आगे बढ़ें, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास आता है अगला टॉपिक विस्थापन। क्या आता है बच्चों? विस्थापन। विस्थापन को इंग्लिश में कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। क्या कहते हैं? डिस्प्लेसमेंट। इसके बारे में भी हमने जब आपको सदिश राशि बताई थी तो हमने पहला एग्जाम्पल एक एरोप्लेन वाला लिया था। आप पिछली वीडियो देखेंगे ध्यान से तो आपको समझ आ जाएगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो विस्थापन क्या है, इसकी डेफिनेशन को एक बार पढ़ते हैं और इसको भी समझने का प्रयास करते हैं। क्या है? दो बिंदुओं के मध्य, दो बिंदुओं के मध्य तय की गई अब आप सोच रहे होंगे सेम सेम सी लग रही होगी दूरी और विस्थापन, ये सेम नहीं है, मतलब इन दोनों के बीच बहुत मामूली सा अंतर है, वही समय हमें समझना है। दो बिंदुओं के मध्य तय की गई न्यूनतम पथ की लंबाई विस्थापन कहलाती है। दूरी क्या थी? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई। ये क्या है विस्थापन? दो बिंदुओं के मध्य तय की गई न्यूनतम या मिनिमम, ठीक है, मिनिमम पथ की लंबाई विस्थापन कहलाती है। अब ये क्या है, चलिए इसको भी समझते हैं, ध्यान से समझिएगा बच्चों। विस्थापन हमने कहा दो बिंदुओं के मध्य तय की गई न्यूनतम पथ की लंबाई। अब इसको सेम पहले की तरह अपना घर मान लीजिए, इसको मान लीजिए आपके दोस्त का घर, ठीक है, फ्रेंड्स होम, दोस्त का घर मान लीजिए। अब हर बार स्कूल थोड़ी मानेंगे, कुछ अलग मान लेते हैं, ठीक है बच्चों। <clears throat> तो ये तो हो गया आपका घर, ये हो गया आपके दोस्त का घर, ठीक है। मान लीजिए आपके घर से आपके दोस्त के घर का रास्ता कुछ इस प्रकार जाता है, ठीक है, इस तरह घूम के जाता है या कैसे भी जा सकता है, आप कैसे ले सकते हैं, ठीक है बच्चों। इस तरह जाता है आपके दोस्त का घर का रास्ता आपके घर से। मान लीजिए इसकी लंबाई है हम्म, <clears throat> पाँच किलोमीटर, ठीक है, इसकी दूरी है ये आपके घर से आपके दोस्त की घर की दूरी पाँच किलोमीटर, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी डिस्टेंस, ठीक है, कि दो बिंदुओं के मध्य कुल पथ की लंबाई। ये भाई हमारा पथ ही तो है, रास्ता ही तो है घर का, तो इसकी पूरी लंबाई कितनी हो गई, पाँच किलोमीटर। लेकिन बच्चों हमने हम विस्थापन किसको कह रहे हैं, दो बिंदुओं के मध्य न्यूनतम पथ की लंबाई, मिनिमम पथ की लंबाई। एक मिनिमम पथ भी तो जा सकता है इनके बीच, क्या हो सकता है, ऐसे घूम के ना जाके सीधे ऐसे चले जाओ, सीधे ऐसे चले जाओ, ये हो जाएगा विस्थापन। हाँ ठीक है। अब आप कहेंगे सर रास्ता तो ऐसे जा रहा है, आप ऐसे जाने के लिए क्यों कह रहे हैं। अब बच्चों एक बात इमेजिन करके देखिए, मान लीजिए आपके किसी दोस्त के घर का रास्ता गलियों में जाता है, गलियों में इधर उधर घूम घूम के जाता है। अब मान लीजिए आप अपने घर की छत पर हैं, आप अपने घर की छत पर हैं, आपका दोस्त अपने घर की छत पर है, ठीक है, आप दोनों एक दूसरे को देख सकते हैं, एक सीध में आप दोनों एक दूसरे को देख सकते हैं। हालाँकि आपके घर का रास्ता घुमावदार गलियों वलियों में से जाता है, लेकिन आप दोनों एक दूसरे को देख सकते हैं। लेकिन उसके जो शॉर्टेस्ट पथ क्या होगा, आप भाई छतों पे से कूद कूद के चले जाओ सीधे, तो वो शॉर्टेस्ट हो जाएगा। तो बस इस चीज़ को थोड़ा सा इस चीज़ से समझने की कोशिश करिए, मतलब कि रास्ता हो या ना हो, उसमें चाहे कांटे हो, नाला हो, कुछ भी हो बीच में, मतलब एक मिनिमम पथ हो सकता है वो। बेशक तुम उस पर जाओगे नहीं, लेकिन एक मिनिमम पथ वो हो सकता है। उसी को हम कह सकते हैं, उसी को हम कहते हैं विस्थापन, कि दो बिंदुओं के मध्य न्यूनतम पथ की लंबाई, मिनिमम पथ की लंबाई को क्या कहते हैं, विस्थापन। ठीक है बच्चों, आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। आप एक दो बार इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, विस्थापन की परिभाषा क्लियर है। इनके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु को देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। विस्थापन को हमने कल बताया था सदिश राशि है। जब मैंने आपको बताया था वो एरोप्लेन का एग्जाम्पल लिया था कि जब <clears throat> पायलट, अ, कोई प्लेन चलाता है, ऑपरेट करता है, तो उसके कंट्रोल रूम से उसको क्या बताते हैं कि दो किलोमीटर नॉर्थ में चलिए, तीन किलोमीटर साउथ में चलिए। ठीक है, तो यानी कि दूरी के साथ साथ वो उसकी दिशा भी बताता है, तो इसी को हम विस्थापन कहते हैं। विस्थापन और दूरी में यही तो एक छोटा सा डिफरेंस है, ठीक है, कि विस्थापन में दिशा भी बताई जाती है। ठीक है, तो यह एक सदिश राशि है। यह क्या हो सकती है? धनात्मक हो सकती है, ऋणात्मक हो सकती है और शून्य भी हो सकती है। अब ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। दूरी को हमने क्या कैसे बताया था पॉजिटिव हो सकती है कि आप अपने, आप अपने घर से अपने घर, हाँ, दोस्त के घर की दूरी नेगेटिव नहीं बता सकती कि मेरे दोस्त का घर माइनस पाँच किलोमीटर दूर है। ठीक है, लेकिन विस्थापन पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। अब भाई विस्थापन पॉजिटिव तो आप समझ ही गए कैसे हो सकता है। ठीक है, कैसे हो सकता है भाई? यहाँ से लेके यहाँ तक कुछ तो विस्थापन हो गई इसकी। मान लीजिए ये पाँच किलोमीटर है, हो सकता है यहाँ से दो किलोमीटर लगे बस जाने में। ठीक है, तो इस तरह तो पॉजिटिव हो सकता है। अब बा-, बात रही कि नेगेटिव कैसे हो सकता है और शून्य कैसे हो सकता है। अब एक बात समझने की आप कोशिश करिए। मान लीजिए ये एक वृत्ताकार पथ है, एक सर्कुलर पाथ है। ठीक है, आपने ये कोई बिंदु है ए, ठीक है, आपने ए बिंदु से चलना प्रारंभ करा, शुरू किया, ये चलते गए आप, चलते गए, चलते गए, चलते गए, चलते गए और आप वापस बिंदु ए पर आ गए। तो आपने कोई विस्थापन करा? आप भाई यहाँ से चले वापस यहाँ पर आ गए। अगर मैं आपसे इसकी कहूँ दूरी, तो दूरी तो उसकी हो सकती है, माने कुछ भी इसके पाथ की लंबाई मान लीजिए सौ मीटर है, यहाँ से यहाँ तक इसकी दूरी सौ मीटर चला इसने, तो दूरी तो हो सकती है इसकी सौ मीटर। ठीक है, दूरी तो हो सकती है सौ मीटर, लेकिन विस्थापन क्या होता है कि दो बिंदुओं के मध्य न्यूनतम पथ की लंबाई। अब वो भाई दो बिंदु क्या है, यहाँ से चलना है उसको, वो दो बिंदु क्या हो सकते हैं, ज-, मतलब जहाँ से वो उसको चलना है और जहाँ उसको पहुँचना है, वही तो दो बिंदु होते हैं। अब उसको अपने घर से चलना था, दोस्त के घर जाना था, तो यही तो दो बिंदु होते हैं। अब वो ए से चल रहा है और वापस ए पर ही पहुँचना है उसको, तो क्या हुआ, उसका कोई विस्थापन हुआ? वो तो वहीं का वहीं है। तो विस्थापन क्या होगा इस कंडीशन में, क्या होगा विस्थापन इस कंडीशन में? ज़ीरो, शून्य। हाँ, लेकिन दूरी सौ मीटर हो सकती है। ठीक है बच्चों, तो विस्थापन क्या हुआ, दो मध्य बिंदु, दो बिंदुओं के मध्य न्यूनतम पथ की लंबाई। कौन से दो बिंदु जहाँ से वो चलना प्रारंभ करे और आखिरी बिंदु कौन सा जहाँ उसे पहुँचना हो, ठीक है। अब वो ए से चला है और उसको ए पर ही पहुँचना है, तो ए का ए पर ही रहा, वो कुछ विस्थापन थोड़ी ना हुआ, वहीं का वहीं आ गया, तो विस्थापन ज़ीरो होता है, ज़ीरो होगा। और दूरी क्या हुई, जो उसने पूरा कुल पथ की जो उसकी लंबाई है, पथ की लंबाई मान लीजिए कुछ भी सौ मीटर मान लिया हमने, सौ मीटर है, ठीक है। तो दूरी और विस्थापन में ये छोटा सा डिफरेंस है कि दूरी होती है कुल पथ की लंबाई और विस्थापन होता है न्यूनतम पथ की लंबाई, जहाँ से उसको चलना है और जहाँ पहुँचना है, ठीक है, उसके बीच शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, मिनिमम पथ, ठीक है। अब आप मुझे क्वेश्चन बताइए, मान लीजिए, मान लीजिए आप यहाँ आप कहीं ए पोजीशन पे खड़े हैं, ठीक है, यहाँ कहीं आप ए पोजीशन पे खड़े हैं और आपको सी पोजीशन पे पहुँचना है बी से होते हुए, ठीक है। माना ए से बी की जो ये जो एक पथ है ए टू बी, इसकी लंबाई मान लीजिए तीन मीटर है, तीन मीटर है, और बी से सी की लंबाई चार मीटर है, चार मीटर है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए ए से सी तक जाने में उसने कितनी दूरी तय की, ए से सी तक जाने में उसने कितनी दूरी तय की, दूरी बताइए आप मुझे कितनी दूरी तय की। तो कितनी दूरी तय की बच्चों, दूरी क्या होती है, दो बिंदुओं के मध्य तय की गई कुल पथ की लंबाई। भाई उसे ए से सी पे पहुंचना है तो पहले वो ए से बी पे जाएगा, कितनी दूरी हो गई तीन मीटर, फिर बी से सी पे जाएगा, यही तो कुल पथ हो गया। कुल पथ मतलब टोटल पथ उसने कितना ट्रेवल करा, ठीक है। पहले वो ए से बी पे गया, बी से वो सी पे गया, तो पहले वो तीन मीटर चला, फिर वो चार मीटर चला, तो three plus four equals to क्या हो जाएगा, सेवन मीटर। तो ये इसकी दूरी आ जाएगी सेवन मीटर, ठीक है। I hope अब क्लियर हो गया हो रहा होगा आपको, ठीक है। इसी प्रकार विस्थापन के बारे में अगर हम बात करें, मान लीजिए, चलिए इसको आगे करते हैं। मान लीजिए अभी हम विस्थापन ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए आप ए पोजीशन पर हैं किसी, ठीक है, आपको सी पोजीशन पे जाना है, ठीक है, बी से होते हुए, बी से होते हुए, ठीक है। अब आप मुझे बताइए ए से सी तक पहुंचने में कितना विस्थापन आया, ठीक है, कितना विस्थापन आया बताइए मुझे। जहाँ ए से बी की जो लंबाई है वो है तीन मीटर, बी से सी की लंबाई है चार मीटर। अब आप, आपको मुझे दूरी नहीं बतानी, आपको मुझे बताना है ए से सी तक जाने में विस्थापन कितना हुआ, ठीक है। दूरी क्या होती है, कुल पथ की लंबाई, ए से बी से जाएगा, बी से सी पे जाएगा, लेकिन आ, वो क्या होता है विस्थापन, आ, दो मध, दो बिंदुओं के मध्य न्यूनतम पथ की लंबाई। तो ये तो लंबा वाला पथ होगा, कुल पथ होगा। न्यूनतम पथ क्या हो सकता है? ए से सी को मिला दो, यही तो न्यूनतम पथ हो जाएगा। ऐसे ऐसे घूम के ना जाके आप सीधे सी पे पहुंच जाओ, ठीक है। अब इस, अब हमें ये वाली डिस्टेंस इसकी निकालनी पड़ेगी। इस ये डिस्टेंस कैसे निकलेगी बच्चों? मान ये वाला एंगल नब्बे डिग्री मान के चलिएगा आप, ठीक है। ये एंगल क्या है? नाइन्टी डिग्री। आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा, इस ये एक ट्रायंगल बन गया, इस ट्रायंगल को क्या कहते हैं? आपने पढ़ा होगा राइट एंगल ट्रायंगल। क्या कहते हैं? Right angle triangle, right angle triangle, ठीक है। और हिंदी में कहते हैं इसको समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, ठीक है बच्चों। अब देखिए इसकी कैसे निकलेगी ये वाली लंबाई, ठीक है। समकोण त्रिभुज में एक थ्योरम होती है, पाइथागोरस थ्योरम, आपने नाम सुना होगा। क्या है होती है बच्चों? Pythagoras theorem, Pythagoras theorem. Pythagoras theorem में क्या होता है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है बच्चों। हाइपोटेनियस क्या होती है? जो 90 डिग्री के सामने होती है, 90 डिग्री के सामने होती है, उसको हम कहते हैं हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस क्या है? हमें निकालनी है। मान लीजिए हाइपोटेनियस एक्स है, ठीक है, एक्स मीटर है, और इसी एक्स की वैल्यू हम निकालेंगे। तो हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है? एक्स, तो एक्स का स्क्वायर, क्योंकि हाइपोटेनियस का स्क्वायर है, ठीक है। अब परपेंडिकुलर और बेस, इनमें से आप किसी को मान लीजिए, जब हम आगे अपना मैथ्स में पढ़ेंगे ना, जब हमारा ट्रायंगल आएगा, तब हम इसके बारे में डिटेल में बताएंगे कि क्या परपेंडिकुलर होता है, क्या बेस होता है, ठीक है। फिलहाल के लिए आप परपेंडिकुलर चार को मान लीजिए, तो चार का स्क्वायर हो जाएगा। बेस आप तीन को मान लीजिए, तीन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब इनका स्क्वायर खोलेंगे, फोर, फोर की फोर में मल्टीप्लाई सिक्सटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, सिक्सटीन और नाइन ट्वेंटी फाइव। ये स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या हो जाएगा, ये अंडर रूट में आ जाएगा, ठीक है। इसका अंडर रूट खोलेंगे तो क्या आ जाएगा, फाइव, फाइव मीटर। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फाइव मीटर, और यही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। क्या होगा बच्चों, यही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। तो डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या आ गई, फाइव मीटर, ठीक है। समझ आ गया सबको क्या था बच्चों? एक बार फिर से इसको ध्यान से पढ़िए। हमें ए से सी तक पहुंचना था, ठीक है। हमें ए से बी की लेंथ दी थी तीन मीटर, बी से सी की लेंथ दी थी चार मीटर। हमें निकालना था डिस्प्लेसमेंट, जहां हमें ए से सी पे पहुंचना था, ठीक है। जब हमें, अगर हमें डिस्टेंस निकालनी होती तो डिस्टेंस क्या होती है, कुल पथ की लंबाई। कुल पथ उसका क्या होगा, पूरा पथ जो उसका एक्चुअल पथ है, ए से बी पे जाएगा, बी से सी पे जाएगा, तो तीन मीटर प्लस चार metre equals to seven metre, दूरी तो इतनी हो जाएगी। लेकिन हमें निकालना है विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, न्यूनतम पथ की लंबाई। ए से सी के बीच न्यूनतम पथ क्या हो सकता है, ए से सीधा सी को मिला दो। जब हमने ए से सी को मिलाया तो हमने देखा ये एक त्रिभुज बन गया। त्रिभुज भी कौन सा बन गया, समकोण त्रिभुज बन गया, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। फिर हमने देखा हमें हाइपोटेनियस की 90 डिग्री के सामने वाली साइड को हम हाइपोटेनियस कहते हैं और हाइपोटेनियस को ही हमें निकालना है क्योंकि वही हमारी डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू हमें देगा, विस्थापन की वैल्यू हमें देगा। ठीक है, इसके बाद हमने देखा कि हमारे पास हाइपो राइट एंगल ट्रायंगल में एक पाइथागोरस थ्योरम होती है जो कि हमें हाइपोटेनस की वैल्यू निकाल के दे सकती है। फिर हमने वो थ्योरम लगाई, वो थ्योरम क्या थी, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। फिर हमने हाइपोटेनस की वैल्यू को एक्स मान लिया क्योंकि हम इस, इसी की हमें वैल्यू निकालनी है, तो एक्स का स्क्वायर करा, चार को हमने परपेंडिकुलर मान लिया, चार का स्क्वायर, इस तीन को बीस मान, बेस मान लिया, तीन का स्क्वायर, इनको सॉल्व किया, एक्स की वैल्यू निकाल ली हमने पाँच मीटर और यही हमारी डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू आ गई पाँच मीटर। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया होगा आई होप आपको। ठीक है, अब एक क्वेश्चन करके देखते हैं। ठीक है, बहुत ही सरल सा क्वेश्चन है। ठीक है, और इसके बाद तो आपको पूरी इमेज क्लियर हो ही जाएगी दूरी और विस्थापन की। ठीक है, इसे आप बहुत ध्यान से देखिएगा। ठीक है, अब तक जो आपने सीखा इसमें वही अप्लाई करना है। पढ़िए क्वेश्चन क्या है। अगर कोई वस्तु, अगर कोई वस्तु एक वृत्ताकार पथ पर गतिमान हो, क्या मतलब है बच्चों इसका? एक वस्तु है वो वृत्ताकार पथ पर गति कर रही है। कैसे गति कर रही है? वृत्ताकार पथ पर। ठीक है, एक वस्तु वृत्ताकार पथ पर गतिमान है तो उसके द्वारा, उसके द्वारा तय की गई दूरी और विस्थापन ज्ञात कीजिए। उसके द्वारा तय की गई दूरी और विस्थापन ज्ञात कीजिए। हमें दूरी और विस्थापन तो ज्ञात करना है, लेकिन हमें कुछ कंडीशंस दी हुई हैं, उन कंडीशंस के अंदर करना है कि ए क्या है, जब पूरे वृत्ताकार पथ के लिए हमें निकालनी है, ए से बी के लिए निकालनी है, ए बी सी के लिए निकालनी है, ए बी सी डी के लिए निकालनी है। इन कंडीशन को मैं एक वृत्ताकार पथ पर आपको प्लॉट करके दिखाता हूँ, फिर उस हिसाब से निकलेगी। एक मिनट का आप मुझे समय दीजिए। ठीक है बच्चों, ये हमें एक वृत्ताकार पथ दिया हुआ है इस प्रकार, ये एक वृत्ताकार पथ हो गया। ठीक है, ये कहीं इसका ये सेंटर है, सर्कल का कोई सेंटर तो होगा बच्चों, ठीक है ना। और बस सर्कल का सेंटर है तो वो किसी रेडियस पे बना होगा, एक त्रिज्या से बना होगा। मान लीजिए रेडियस आर है, आर ही मान लीजिए इसको। ठीक है, अब हमें कुछ बिंदु दिए हुए हैं उस पर, ये बिंदु है ए, ये है बी, ये है सी, ये है डी। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार हमें हमें एक वृत्ताकार पथ दिया हुआ है। इस पर हमें कहा है एक वस्तु गतिमान है, कुछ पॉइंट्स हमें दिए हुए हैं और इस वृत्ताकार जो पथ है इसकी त्रिज्या आर है। ठीक है बच्चों, अब आप मुझे एक बात बताइए, आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा होगा कि वृत्त की परिधि का फॉर्मूला क्या होता है। वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है, क्या होता है वृत्त की परिधि का फॉर्मूला?
टू पाई आर, जिसे आपने कहा होगा वृत्त की सरकमफेरेंस, वृत्त की सरकमफेरेंस, उसी को हिंदी में कहते हैं परिधि। क्या कहते हैं? परिधि, सरकमफेरेंस। ठीक है, तो ये फॉर्मूला होता है सरकमफेरेंस का। सरकम, ये परिधि होती क्या है? पूरे ये जो ये दिख रही है ना आपको, इसकी जो पूरी बाउंड्री दिख रही है, ये इसकी लंबाई होती है टू पाई आर, ये पूरी लंबाई यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, तो यही तो हमारी दूरी भी हो सकती है, अगर वो पूरा एक वृत्ताकार पथ पे चले और यहीं का यहीं आ जाए तो यही उसकी दूरी भी हो सकती है। चलिए ठीक है, अब ये आपको एक इमेज क्लियर हो गई है। अब क्वेश्चन को पढ़ते हैं और इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, क्या है बच्चों, अगर कोई वस्तु एक वृत्ताकार पथ पर गतिमान हो तो उसके द्वारा तय की गई दूरी और विस्थापन में बताना है इन कंडीशंस के लिए। पहली कंडीशन पढ़ते हैं पूरे वृत्ताकार पथ के लिए। क्या है ए, पूरा वृत्ताकार पथ। पूरा वृत्ताकार पथ मान लीजिए यहाँ से वो उस वस्तु ने चलना शुरू किया, यहाँ से चली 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 यहाँ पर आ गई। ठीक है, यहाँ से चली यहाँ आ गई, तो इस कंडीशन में दूरी क्या होगी? जितनी वृत्त की परिधि होगी उतनी ही तो दूरी होगी बच्चों। ठीक है, क्योंकि यही तो पूरा ये डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है और यही हमारी परिधि होती है, तो क्या होगी? टू पाई आर. तो दूरी क्या आ जाएगी? टू पाई आई पूरे वृत्ताकार पथ के लिए। ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं विस्थापन के लिए। विस्थापन के लिए अब आप मुझे बताइए, माना इस बिंदु से वस्तु ने चलना शुरू किया, चली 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 यहाँ तक आई, फिर यहाँ तक आई और वापस ये पे पहुँच गई, तो विस्थापन क्या हुआ? शून्य। जहाँ से चलना प्रारंभ करा वहीं आ गई। विस्थापन क्या होता था? दो, उन दो बिंदुओं की न्यूनतम दूरी जहाँ से वो चलना प्रारंभ करे और जहाँ उसे पहुँचना हो, यहाँ से उसने चलना प्रारंभ करा था और वो यहीं पहुँच गया, तो न्यूनतम दूरी क्या हुई? शून्य, क्योंकि वहीं का वहीं आ गया। ठीक है, तो विस्थापन क्या हुआ इस कंडीशन में? शून्य। ठीक है, clear. Second B part, B part करते हैं इसका। बी पार्ट में क्या गया, क्या कहा गया है? ए से बी के लिए निकालना है हमें। क्या निकालना है? दूरी और विस्थापन। अब बात करते हैं ए से बी के लिए। अब देखिए बच्चों, ए कहाँ है? ये ए से पहुंचना है हमें बी पे, तो इस कंडीशन में दूरी के बतानी है हमें। क्या बतानी है? दूरी बतानी है और विस्थापन बताना है। देखते हैं भाई ये दूरी और विस्थापन क्या आएंगे। ठीक है, दूरी की बात करें तो यहाँ से उसने चलना शुरू किया, वस्तु ने चली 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 यहाँ बी पे आ गई, तो ये वाली लंबाई होगी ए से बी पे जाने के लिए, ये वाली लंबाई होगी, यही तो दूरी होगी बच्चों। क्या होगी ये? दूरी होगी, क्योंकि पाथ तो उसका सर्कुलर ही है। हम तो दूरी की बात करते हैं तो हम पूरा कुल पथ की लंबाई लेते हैं और इसे बी तक जाने में कुल पथ की लंबाई यही है। ठीक है, तो इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी? अब आप मुझे बताइए, जो ये पूरी डिस्टेंस होती है यहाँ से यहाँ तक की, इसको हमने कहा टू पाई आर. ठीक है, अब ऐसे ऐसे इसको चार पार्ट में डिवाइड हो रहे हैं ये सर्कल। ठीक है भाई, एक पार्ट ये रहा, ठीक वैसा ही पार्ट ये होगा, ठीक वैसा ही पार्ट ये होगा, ठीक वैसा ही पार्ट ये होगा। होगा कि नहीं होगा?
ठीक है, क्योंकि ये जो क्वाड्रेंट्स होते हैं ये सर्कल को इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो ये इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। मान लीजिए आपके पास चार रुपये हैं, ठीक है, आपके पास चार रुपये हैं, उनको आपको चार, आपके चार भाई हैं या बहन हैं, उनको आपको चार पार्ट में डिवाइड करना है। आपके मम्मी पापा आपको चार रुपये दे के गए और कहा इनको आप चारों भाई बहन आपस में डिवाइड कर लो, तो आप कितने कितने रुपए दोगे? उसे चार से डिवाइड करोगे तो सबके हिस्से में क्या आएगा, एक एक रुपया। ठीक है, तो चारों भाई बहन पे एक एक रुपया आ जाएगा। ठीक है, ठीक वैसे ही जो पूरी डिस्टेंस है वो कितनी है, टू पाई आर, और हमें उसे डिवाइड करनी है चार पार्ट्स में। चार पार्ट में डिवाइड कर देंगे तो एक की आ जाएगी हमारे पास कि एक को कितनी मिलेगी। ठीक है, तो बच्चों दूरी क्या है टोटल, टू पाई आर, हमें निकालनी है केवल इतनी, तो इसको चार में डिवाइड कर देंगे। ठीक है, चार में डिवाइड कर देंगे तो एक की आ जाएगी। जैसे यहाँ पे करा था, आपके पास चार रुपये थे, आपको निका आपको चारों भाइयों में डिवाइड करना है तो आपने चार से डिवाइड करा तो एक एक रुपये हर एक पे आ जाएगी। ठीक है, तो ये भी हर एक पे आ जाएगी। तो two pi r upon four, two से टू टू जा फोर, तो क्या बन जाएगा ये पाई आर अपॉन टू, ये दूरी हो जाएगी। अब बात करते हैं विस्थापन की। ठीक है बच्चों, इस, इस पॉइंट को आपको ध्यान से देखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए समझना। ठीक है, अब हमने दूरी तो निकालनी है ए से बी तक जाने के लिए। अब विस्थापन क्या होता है, न्यूनतम पथ की लंबाई। अब न्यूनतम पथ ये, ये तो होगा नहीं, ये तो उसका कुल पथ होगा। न्यूनतम पथ क्या होगा, ए से बी को आप भाई डायरेक्ट मिला दो, ये होगा आपका विस्थापन। होगा कि नहीं होगा? ठीक है, अब हमारा यही वाला कंसेप्ट इसमें लगेगा। कैसे, देखिए भाई, ये रेडियस है, किसी सेंटर से सर्कल के उसके सरकमफेरेंस को मिलाने वाली रेखा, वो रेडियस ही तो बनाती है। ये रेडियस है तो ये भी तो रेडियस होगी, होगी कि नहीं होगी? ये भी तो रेडियस होगी, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, और इस एंगल को 90 डिग्री मानेंगे हम, मानेंगे क्या होता है ये 90 डिग्री। ठीक है, अब हमें ये वाली लाइन, अब हमें ये वाली लाइन निकालनी है, और ये वाली हमने लाइन निकाल ली, ये दूरी निकाल ली, तो यही हमारा विस्थापन आ जाएगा। जैसे हमने यहाँ करा था, ये वाली तो हमारी लाइन थी और हमें ये निकालनी थी। इसके लिए हमने क्या लगाया था, पाइथागोरस थ्योरम, जिसमें हमने कहा था हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर बेस का स्क्वायर। ठीक है, तो वही चीज़ हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे, हाइपोटेनस को हम मान लेंगे एक्स मान लेते हैं। ठीक है, एक्स मान लेते हैं। अब ठीक यहाँ पे फॉर्मूला लगाइए, क्या है वो विस्थापन निकालने के लिए कि एक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर ये मान लेते हैं आर, और बेस ये मान लेते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आर का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब x square equals to r और आर दो आर टू आर हो जाएंगे, ये टू आर स्क्वायर. इसकी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो जब ये स्क्वायर हटाएंगे तो उसके ऊपर रूट लगाना हमें पड़ेगा। कैसे, Two are square. अब ये आर स्क्वायर है तो एक आर बाहर आ जाएगा, कैसे? X equal to R root two. ठीक है भाई, कोई वैल्यू अंडर रूट के अंदर वो स्क्वायर में होती है तो एक बाहर आ जाती है। ठीक है, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? आर रूट टू, और इसको ही हमने विस्थापन माना था तो विस्थापन की वैल्यू क्या आ गई? Are root two. ठीक है, समझ में आया? ठीक है, अब बात करते हैं सी पार्ट की। सी पार्ट में क्या बताया है हमें? ए बी सी के लिए हमें क्या निकालना है? दूरी और विस्थापन। ए बी सी के लिए क्या है बच्चों? पहले हमें जाना है ए से बी, बी से जाना है सी, ए बी और सी, ये वाला पाथ पूरा पूरा हाफ सर्कल हो जाएगा, ये सेमी सर्कल हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक जाना है हमें। ठीक है, यही तो होगा ए बी सी तक जाने के लिए। तो दूरी क्या होगी ए बी सी के लिए? दूरी क्या होगी भाई? यहाँ से यहाँ जाना है, ये वाला पता हमें लेना है। ठीक है, पूरा क्या होता था ये? टू पाई आर. पूरा क्या होता था ये? टू पाई आर. अब ले रहे हैं हाफ सेमी सर्कल ले रहे हैं। ठीक है, हाफ ले रहे हैं। भाई आपके पास दो रुपये हैं, आपके पास दो रुपये हैं, आपको दो भाइयों के बीच ये डिवाइड करने हैं, तो आप दो से डिवाइड करोगे तो एक एक रुपया आ जाएगा सबके पास या नहीं? उसके लिए आप दो से डिवाइड करोगे तो ठीक हमें वैसे ही इसको दो पार्ट में डिवाइड करना है। पूरी लंबाई कितनी है? Two pi R, half half दो में डिवाइड कर लेंगे क्योंकि हमें एक हाफ की निकालनी है। ठीक है, तो क्या हो जाएगी दूरी? Two pi R upon two, two से टू कट जाएगा तो क्या आ जाएगी ये? पाई आर. तो दूरी आ गई हमारी पाई आर. ठीक है, अब हमें निकालनी है विस्थापन या डिस्प्लेसमेंट। विस्थापन क्या होगा बच्चों ए बी सी के लिए? ये तो कुल पथ की लंबाई होती है दूरी। विस्थापन क्या होगा? ए से सी को निकाल लो, जाने वाला स्थान और जहाँ पहुँचना है वो स्थान, वो डायरेक्ट हमने हमने मिला दिया, ये पूरी लाइन हो गई, ये लाइन मिला देंगे हम ए से सी तक। तो क्या होगा बच्चों? आर ये है, आर ही तो डिस्टेंस है, रेडियस ही तो है, और ये भी रेडियस है, तो आर ये आर ये, तो विस्थापन क्या होगा? R plus R equals to two R. यही हमारा विस्थापन है, सिंपल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्या है? ए बी सी डी के लिए निकालना है। अब हमें किसके लिए निकालना है? ए बी सी डी के लिए। अब ए बी सी डी कहाँ है भाई? ए से बी पे जाएगा, बी से सी पे जाएगा और सी से डी पे जाएगा। अब ये इतना पाथ कवर होगा, कितना पाथ? ये यहाँ से लेके यहाँ तक का। ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक का। तो इसके लिए दूरी क्या होगी भाई? हाफ के लिए हमने दूरी निकाली थी, जब हमने ए से बी पे हम गए थे, दूरी कितनी निकाली थी? पाई आर बाई टू। कितनी निकाली थी? पाई आर बाई टू। बताओ बच्चों कितनी निकाली थी? पाई आर बाई टू।
एक के लिए ये तो निकाली थी, जब ए से हम बी पे गए थे तो ये दूरी निकाली थी, जब हमने कहा था पूरी टू पाई आर है तो एक के निकालने के लिए चार से डिवाइड करा था, यहाँ पे चार से डिवाइड किया था, ठीक है। अब हमें तीन पार्ट्स की निकालनी है, एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया। हमें पता है एक पार्ट की दूरी आई हमारी पाई आर बाई टू, तीन की निकालनी है तो तीन से डिवाइड कर देंगे। कैसे, इसको भी एक उदाहरण के तौर पे समझते हैं। आपके पास एक रुपा है, आपके पास एक रुपा है, ठीक है, आपके पास एक रुपा है और आपको उसे तीन में देना है। कहने का मतलब नहीं, सॉरी, कहने का मतलब बच्चों ये है, आपको तीनों भाइयों को एक एक रुपया देना है, आपको तीनों भाइयों को एक एक रुपया देना है, तो तीन आपके भाई हो गए, एक एक रुपया आपको देना है उन्हें, तो टोटल कितने रुपये हो जाएंगे, तीन रुपये नहीं हो जाएंगे, ठीक है। एक रुपया आपको तीनों भाइयों के अंदर दे, तीनों भाइयों को देना है, तो three one three into one, तो थ्री रुपये देने पड़ेंगे ना आपको, तो सेम वही है। एक के पास हमारे पास पाई आर बाई टू है, इनको हमें तीन के लिए निकालना है, तो क्या हो जाएगा three into pi r by two, तो क्या हो जाएगा ये three into pi r by two, ठीक है। अब हमें निकालना है विस्थापन, क्या निकालना है, विस्थापन ए बी सी डी के लिए। अब बच्चों देखो, ये ए से बी गया, बी से सी गया, सी से डी गया, ठीक है, लेकिन विस्थापन के लिए तो हमें न्यूनतम पथ चाहिए होता है, ठीक है। ये हमारे लिए न्यूनतम पथ तो होगा नहीं, ये तो कुल पथ होगा। न्यूनतम पथ क्या आएगा, जहाँ से चलना है और जहाँ पहुँचना है उस उस पॉइंट को मिला दीजिए, क्या मिल जाएगा, ए से डी को मिला दीजिए, क्योंकि ए से उसे वो चल रहा है और उसे डी पे पहुँचना है, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। इसको कैसे निकालेंगे अब, अब देखिए बच्चों, अब केवल इस पे फोकस करिएगा, इतने पार्ट पे। भाई ये हमारी रेडियस है, ये भी हमारी रेडियस है, ठीक है। ये वाली लाइन हमें निकालनी है, कौन सी लाइन निकालनी है, ये वाली, क्योंकि यही हमारा विस्थापन है, ये एंगल 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो सेम वही वैल्यू आ जाएगी जो हमने इस पार्ट के लिए निकाली थी, ठीक है, क्योंकि ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, ये 90 डिग्री है, यहाँ पर भी हाइपोटेनियस निकालना था हमें, ये आ रहा है, ये आ रहा है, ये 90 डिग्री है, यहाँ भी हमें हाइपोटेनियस निकालना है, तो सेम क्या आ जाएगी, जैसे यहाँ पे निकाली थी आर रूट टू, तो ये भी विस्थापन क्या आ जाएगा, आर रूट टू। बच्चों अभी आपको ये हो सकता है थोड़ा सा टिपिकल लगे, थोड़ा सा, लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था, जब हम कोई नई चीज़ पढ़ते हैं, जब हम कोई नई चीज़ पढ़ते हैं तो उसको हमें समझने में थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा हमें ज़्यादा फोकस करना पड़ता है। धीरे धीरे हम प्रैक्टिस करते हैं, बार बार देखते हैं, चीज़ों को समझते हैं, तो धीरे धीरे हमें वो समझने आने समझ आने लगता है। तो वैसे ही आपको इस वीडियो को दो तीन बार देखना पड़ेगा और शुरू से लेकर लास्ट तक जितने भी कंसेप्ट जो भी थ्योरी बताई है उसे ध्यान से समझनी पड़ेगी तो जाकर आपको ये समझ में आएगा, ठीक है। और जब हम अगली क्लास में मिलेंगे अब तो आपको ये सारा अच्छे से डिस्कस करके आना है, तभी आपको आगे समझ में आएगा, ठीक है। तो ये कोई बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं, सब बहुत आसान है, आपको बस ध्यान से सुनना है, जो जो मैंने बताया है, एक दो बार वीडियो देखेंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए बस इतना ही रखेंगे, अगली क्लास में फिर आगे बढ़ेंगे। इतना अच्छे से पढ़िएगा, रिवाइज़ करिएगा। Thank you.